नमस्कार साथियों, डॉक्टर संग्राम पाटील बात कर रहा हूँ। साथियों, ये पार्ट टू वीडियो है और भगवान बुद्ध का संघ और RSS का संघ, इसके विषय में मैंने पार्ट वन ऑलरेडी पोस्ट कर दिया है, आप वो देख सकते हो वीडियो। ये पार्ट टू में मैं खास करके भगवान बुद्ध का जो संघ था उसके जो डिटेल्स बाबा साहब अंबेडकर की किताब भगवान बुद्ध और उनका धम्म में दिए गए हैं, उनके बारे में संक्षिप्त में चर्चा करूँगा। सारे डिटेल्स तो नहीं दे पाऊँगा क्योंकि ये काफी लंबा वीडियो हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं भगवान बुद्ध के संघ के बारे में बाबा साहब अंबेडकर ने अपनी किताब में क्या बोला है। तो ये पांचवा सेक्शन है इस किताब का और उसमें ये शॉर्ट में इंडेक्स दी है, उसी से मैं कुछ पॉइंट्स आपके लिए बताऊँगा। तो ये जो संगठन है, पहले भाग में बाबा साहब देते हैं डिटेल्स कि संघ का संगठन क्या होता है। तो भगवान बुद्ध के जो श्रावक है वो दो हिस्सों में विभक्त थे, भिक्षु और गृहस्थ श्रावक, जो उपासक कहलाते थे। और भिक्षुओं का एक संगठित संघ था और गृहस्थ का संगठित संघ नहीं हुआ करता था। बौद्ध भिक्षु प्रथमता एक परिव्राजक है। यह परिव्राजक संस्था बौद्ध भिक्षुओं से भी प्राचीन है, भगवान बुद्ध के भी पहले की थी ये। जो पहले वाले जो बुद्ध थे, पूर्व के बुद्ध, उनके जमाने से ये चली आ रही थी। तो पुराने परिव्राजक ऐसे लोग थे जिन्होंने पारिवारिक जीवन छोड़ दिया था और इधर से उधर वो घूमते रहते थे, सत्य की खोज करते हुए, दुख से मुक्ति पाने के लिए वो घूमते थे, उनको परिव्राजक कहा कहा जाता था। तो संघ में प्रवेश के लिए क्या चीजें आवश्यक होती थी, तो उनका ये बात जो है ये देखते हैं अब कि संघ की क्राइटेरियाज क्या होते थे। तो एक क्राइटेरियाज में संघ का प्रवेश सभी के लिए खुला था। उसके लिए जाति पाति का या कुल का या वर्ण का ऐसा कोई बंधन नहीं था, या लिंग का स्त्री पुरुष बंधन नहीं था। हालाँकि स्त्रियों का संघ पुरुषों से अलग होता था। उसमें कोई हैसियत वाली भी बात नहीं होती थी, सामाजिक प्रतिष्ठा की बात नहीं होती थी। तो भीतर सभी को सेम ट्रीटमेंट मिलती थी और सर्व सब जो लोग थे <clears throat> वो वो जब संघ में मिल जाते थे उन उनको एक ही तरीके से ट्रीटमेंट दी जाती थी। उसमें प्रोग्रेशन जो रहता था संघ में वो भी अपने जाति पर, वर्ण पर या कुल के ऊपर नहीं होता था या सामाजिक प्रतिष्ठा के ऊपर नहीं हुआ, हुआ करता था। कोई भी व्यक्ति संघ में प्रोग्रेस करके अरहंत हो सकता था, बुद्ध हो सकता था, उसी के लिए संघ हो, हुआ करता था। तो संघ के जो दो हिस्से पड़े थे, ये सोलह नंबर का पॉइंट है इसमें कि उसमें दो <clears throat> घटक होते थे, श्रामणेर और भिक्खु। तो 20 साल के नीचे के जो पुरुष है उनको श्रामणेर माना जाता था और ऊपर के जो लोग हैं उनको कोई फॉर्मेलिटीज करने के बाद वो भिक्खु बनते थे। ये बड़े कठिन फॉर्मेलिटीज हुआ करती थी। उनको त्रिशरण और दस शील की शिक्षा दी जाती थी। त्रिशरण मतलब बुद्ध, धम्म और संघ को शरण जाना और <clears throat> दस जो शील होते थे वो उनको देकर उनका पालन उनसे करवाया जाता था। दस प्रतिज्ञाएँ ली जाती थी। कोई भी श्रामणेर कभी भी संघ छोड़ सकता था और वो सामान्य जीवन व्यतीत कर सकता था, जिसे उपासक कहते थे। भिक्खु होने के लिए दो अवस्थाएँ अवस्थाओं में से जाना पड़ता था। पहली थी परिव्रज्जा और दूसरी उपसंपदा। तो ये उपसंपदा जो है वो संघ डिसाइड करता था और उसके अनुमोदन के बाद, अनुमति के बाद ही उनको परिव्राजक को भिक्खु बनाया जाता था। इसमें अगला जो पॉइंट है साथियों, उसमें वो ये नियम होता कि होता था कि ये विकाल भोजन नहीं कर सकते थे। किसी भी 21 नंबर का ये पॉइंट है। किसी भी समय असभ्य या अनैतिक कृत्य कृत्य कर ले, कई किसी भी समय ये अलाउड नहीं था। और ऐश आराम की ज़िंदगी अलाउड नहीं थी, या सोने की या चांदी की वस्तुएँ रखना, अलंकार आभूषण रखना ये अलाउड नहीं था। और पंचशील तो हुआ ही करता था होता ही था। पंचशील में ब्रह्मचर्य होता था, हिंसा नहीं करना, चोरी नहीं करना, असत्य नहीं बोलना और मद्यपान भी अलाउड नहीं था। ये ऐसे सब दस शील उसमें हुआ करते थे। आ, तो अगली जो स्लाइड है साथियों, उसमें भिक्षु के बारे में और डिटेल्स दिए गए हैं कि उनको ब्रह्मचर्य तो है, चोरी मैंने अभी बोला है कि उनको स्त्री गमन अलाउड नहीं है, झूठ बोलना अलाउड नहीं है, चोरी करना अलाउड नहीं है, किसी को मारना, किसी को किसी की हिंसा करना या कई गलत तरीके से शब्द का इस्तेमाल करना, ये कोई भी अलाउड नहीं था। सातवां मुद्दा जो है कि किसी भी भिक्खु को नियम बाह्य वस्तु को अंगीकार करने की अनुमति नहीं थी। भिक्षु के पास सिर्फ़ आठ चीज़ें अलाउड हुआ करती थी जो उसकी डे टू डे लाइफ में उनको जीने के लिए, जीवन जीने के लिए आवश्यक है, वही चीज़ें वो रख सकते थे। ये लिस्ट उनकी दी है, मैं लिस्ट में डिटेल में नहीं जाऊँगा। नौवा जो पॉइंट है, भिक्खु निर्धन हुआ करते थे, उनको कोई भी धन रखने की अनुमति नहीं है। अन्न जो उनको चाहिए उसके लिए भिक्षा मांगे, उसी पर खा, खाए और दिन में तो उनको एक ही बार खाना खाना है और जहाँ पे संघ के लिए विहार है वहाँ पे विहार में रहेंगे, विहार नहीं है तो पेड़ के नीचे रहेंगे, बस उनको कोई भी दूसरी अनुमति नहीं है। और भिक्खु के लिए आज्ञा पालन की प्रतिज्ञा नहीं है। दसवें नंबर का पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है।
उनको आज्ञा पालन कंपलसरी नहीं है। उनको जो हमारे जो, उनके जो सीनियर्स है अध्यात्म के क्षेत्र में, उनका मान रखना है। उनके प्रति नम्रता का भाव है, लेकिन उनको आज्ञा सिर्फ़ धर्म की मानना है। जो धम्म में सिखाया गया है, वही आज्ञा है, या अगर कोई बीच में आके कोई गलत आज्ञा कर देता है और वो धर्म के हिसाब से नहीं है, धम्म के हिसाब से नहीं है तो उनको मानना नहीं है। तो आप ये देख सकते हैं कि भिक्खु संघ ये अंधभक्तों का संघ नहीं है। अगर ये नियम के हिसाब से नहीं है धम्म के, प्रकृति के तो वो आज्ञा पालन का बंधन उनको नहीं है। और आगे जो है कि उसी पॉइंट में वो लिखते हैं, दसवें पॉइंट में कि उनको विचार स्वातंत्र्य है। वो अपनी खुद की बुद्धि लगाकर सोच सकते हैं, विचार रख सकते हैं और उनको वो सारी स्वतंत्रता दी गई है। तो यह सबसे बड़ी बात है भिक्खु संघ की, जो हमें, जो हम दूसरा संघ जो बोल रहे थे RSS का संघ, उसमें ये नहीं दिखाई देती है। उनको बस आज्ञा का पालन करना है और जो रास्ता बताया गया है उसी पर अंध भक्त की तरह चलना है। तो अगली साइड जो है ये, यही किताब का दूसरा जो भाग है उसमें आदर्श जो भिक्खु है उनकी क्या कल्पना भगवान बुद्ध ने की थी। तो भगवान बुद्ध ने कहा है कि जो कोई बिना संयम और सत्य के अपने आप को चित्तमलों से परिशुद्ध किए बिना जो काषाय वस्त्र को धारण करता है, वह काषाय वस्त्र धारण करने के योग्य नहीं है। तो सत्य, संयम, ये चीज़ें ज़रूरी है। चित्त का मल दूर करना ज़रूरी है, तभी आप भगवा वस्त्र का, जिसे काषाय वस्त्र कहा जाता था, ये धारण कर सकते हो। तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, आजकल हम भगवा वस्त्र धारण किए गए चोर, लुटेरे, झूठ बोलते हैं, रेप भी कर देते हैं और गलत तरीके की जानकारी फैलाते हैं, राग द्वेष में लिप्त लुप्त होते हैं, ऐसे लोग भी देखते हैं। तो तीन नंबर का जो पॉइंट है कि जो संयम और सत्य से युक्त होकर अपने आप को चित्त मलों से परिशुद्ध करके काषाय वस्त्र को धारण करता है, वह काषाय वस्त्र धारण करने के योग्य होता है। तो कौन योग्य है, ये बात भी इसमें स्पष्ट दी है। चौथा जो पॉइंट है साथियों, एक आदमी केवल इसलिए भिक्षु नहीं कहलाता क्योंकि वह दूसरों से भिक्षा मांग कर खाता है। जब वह धम्म को सम्यक प्रकार से ग्रहण करता है तभी भिक्षु कहलाता है। तो भिक्षु ये कोई सर्टिफिकेट नहीं है जो हमेशा के लिए मिल जाए। अगर आप धर्म को अंगी उसको आत्मसात करते हैं, धर्म का जीवन जीते हैं, तभी आप भिक्षु कहलाते हैं, ना कि सिर्फ़ अगर आप भिक्षा मांग कर घूमते हो। तो पांचवा पॉइंट जो है कि जो शीलवान है, जो ब्रह्मचारी है, जो सावधानी पूर्वक संसार में विचरता है वह निश्चय से भिक्षु कहलाता है। तो आगे वही बात की है भगवान ने। सातवें पॉइंट में वो कहते हैं कि जो भिक्षु वाणी को संयत रखता है, जो बुद्धिमानी पूर्वक और शांति पूर्वक बोलता है, जो धम्म का अर्थ समझता है, उसका बोलना मधुर होता है। आठवां मुद्दा है कि जो धम्म में निवास करता है, जो धम्म में आनंदित रहता है, धम्म का विचार करते रहता है, जो धम्म के का अनुसरण करता है, ऐसा भिक्षु कभी सद्धर्म से पतित नहीं होता है। जो नवा जो पॉइंट है, जो कुछ भी भिक्षु को प्राप्त हो, उसे बहुत समझना चाहिए, उसे किसी दूसरे की ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। एक भिक्षु जो दूसरे की ईर्ष्या करता है, उसे कभी चित्त में शांति नहीं प्राप्त होती है। तो ये हमारा है, उनको ज़्यादा मिला है, उन्होंने हमारा छीन लिया है, इस तरीके की ये ईर्ष्या युक्त भावना इसमें अलाउड नहीं है। जो भिक्षु थोड़ा सा मिलने पर भी बहुत समझता है और जिस भिक्षु का जीवन पवित्र तथा अप्रमाद रहित होता है, देवता भी उसकी प्रशंसा करते हैं। तो हम देखते हैं कि ये जो देवता जो कंसेप्ट है, यहाँ पर एक ऊँची स्पिरिचुअल स्टेट की जो अवस्था है, उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। देवता, ब्रह्मा और फिर अरहंत बुद्ध जो होते हैं, इस तरीके की ये अवस्थाएँ होती है। जो बाद में फिर ये देवता जो कंसेप्ट है, ब्रह्मा कंसेप्ट, इसको फिर फिक्शनल स्टोरीज में डालकर हमारे पूर्वजों ने काफ़ी सारी कथाएँ, देवी देवताएँ, पुराण और अवतार उत्पन्न किए थे। आगे जो पॉइंट है साथियों, उसमें हम देखते हैं कि ग्यारहवा पॉइंट है, जो जिसकी नाम रूप में तनिक आसक्ति नहीं है, जो किसी वस्तु या व्यक्ति के न रहने पर तनिक सोच नहीं करता, वही यथार्थ भिक्षु है। उसको कोई भी मोह नहीं है, उसको कोई आसक्ति नहीं है कि हमको ये विहार चाहिए या संपत्ति चाहिए या राजपाट चाहिए या ये कोई ये मेरा है ये उसका नहीं है, ऐसा कोई उनको लेना नहीं है। और हम देखते हैं कि आजकल के साधु और भगवाधारी मंदिर मस्जिद के लिए झगड़ते हैं और अपने मान मान के लिए, मान पान के लिए झगड़ते हैं, मान अपमान का वो बहुत बड़ा मसला बनाते हैं। हम देखते हैं ये आ, ये जो कुंभ का मेला लगता है उसमें देखते हैं अलग अलग जो मठधारी मठपति होते हैं उनमें भी ये देखते हैं। तो वो बड़ी ऊँची आध्यात्मिक अवस्था के लेवल के ये लोग हैं। है भिक्षु, इस जीवन रूपी नौका को हल्का कर डाल, हल्का कर देने से इसकी गति तेज हो जाएगी। राग और देश के बंधन को काट देने से तू निर्वाण विमुख हो जाएगा। तो इस जीवन में उनको ज़्यादा रुचि नहीं होती है, रुचि इन द सेंस कि आसक्ति नहीं होती है तो ऐसे ये भिक्खु होते हैं। पंद्रह नंबर का पॉइंट देखते हैं, ध्यान, हे भिक्खु ध्यान लगा, प्रमाद मत कर, सावधान रह ताकि तेरा चित्त काम सुखों में ही न घूमता रहे। तो ये भगवान बुद्ध उनको वार्निंग देते हैं। वही सोलहवें पॉइंट में भी वो कहते हैं, जो प्रज्ञावान नहीं वह ध्यान नहीं लगा सकता, जो ध्यान नहीं लगता वह प्रज्ञा नहीं प्राप्त कर सकता, जो प्रज्ञावान है और ध्यानी है वही निर्वाण के समय पे जाता है। तो ये भिक्खु वो प्रज्ञा का अभ्यास करते हैं, ध्यान लगाते हैं और वो निर्वाण के सुख के समीप जाते हैं और एक ना एक दिन उनको निर्वाण की प्राप्ति हो ही जाती है। तो उन्नीसवा पॉइंट देखते हैं साथियों, जो भिक्षु भिक्षाजीवी होगा, जो अपना अपने कर्तव्य पालन में प्रमाद नहीं करेगा, वह प्रीति प्रमोदता की बहुलता में दुख का अंत कर सकेगा। तो ये बड़ी आध्यात्मिक अवस्था है, ये बार बार मैं कह रहा हूँ इसमें। अब अगला पॉइंट देखते हैं इसमें तेईस नंबर का, जिसमें भगवान उनको उपदेश देते हैं भिक्षुओं को, जो भिक्षु अप्रमाद में आनंदित रहता है और प्रमाद से डरता है, उसका पतन नहीं हो सकता, उसे निर्वाण के समीप ही जाना है। तो उनको प्रमाद नहीं करना है, अप्रमादी रहना है। गौतम के श्रावक सदैव जागरूक रहते हैं, उन्हें दिन रात बुद्ध का ध्यान रहता है, संघ का ध्यान रहता है, धम्म का ध्यान रहता है। और सत्ताईसवां पॉइंट वो कहते हैं कि श्रावक सदैव जागरूक रहते हैं, उन्हें दिन रात अपनी शरीर संबंधी क्रियाओं का ध्यान रहता है, उन्हें दिन रात करुणा यानी अहिंसा का ध्यान रहता है, दिन रात योगाभ्यास का ध्यान रहता है। ये योगाभ्यास जो है साथियों, शरीर और मन का जहाँ योग होता है, यूनियन होता है, उसका अभ्यास, उसका ध्यान रहता है। तो इस तरीके की बातें, मतलब वो सतत रात दिन उनको ध्यान रहता है अपनी शरीर और मन की सच्चाई के बारे में। इस तरीके की बातें इसमें की गई है। अगला जो मुद्दा है कि भिक्खु और ब्राह्मण, इनके बारे में जो डिफरेंसेस है वो बताए गए हैं कि क्या डिफरेंस होता है इनमें। बड़ी दिलचस्प बात है साथियों। तो सवाल यह उठता है कि क्या भिक्षु और ब्राह्मण में कोई अंतर नहीं? क्यों दोनों एक ही, क्या दोनों एक ही है? प्रश्न का उत्तर नकारार्थी है। तीन नंबर का पॉइंट देखिए, एक ब्राह्मण पुरोहित होता है, उसका मुख्य कार्य किसी के जन्म, विवाह, मरणादि के अवसर पर संस्कार करना होता है।
यह संस्कार आवश्यक हो जाता है क्योंकि ये सब आत्मा के अस्तित्व पर निर्भर होता है। तो यह बात यह है कि क्योंकि आत्मा, परमात्मा ये सब माना जाता है तो इसलिए ये संस्कार इन मान्यता वाले लोगों में होते हैं तो उनके लिए ये कर्मकांड आवश्यक होते हैं और ये कर्मकांड करने वाला पुरोहित आवश्यक बन जाता है। इन आ, सब संस्कारों के करने कराने के लिए पुरोहित होना चाहिए। एक भिक्षु न तो किसी मूल पाप में विश्वास करता है और न आत्मा या परमात्मा में, इसलिए उसे कोई इस तरीके के संस्कार करने की ज़रूरत नहीं होती है। ब्राह्मण ये पैदाइशी होते हैं, भिक्षु ये बनाए जाते हैं, बनते हैं। ब्राह्मण की जाति होती है, भिक्षु की कोई जाति नहीं होती है। एक बार ब्राह्मण के घर पैदा हो गया तो वो जन्म भर ब्राह्मण है। कोई पाप, कोई जुर्म ऐसा नहीं जो एक ब्राह्मण के अब्राह्मण उनको बना सके। लेकिन एक बार भिक्षु हो जाने पर यह ज़रूरी नहीं है कि वो हमेशा भिक्षु रहे। अगर वो धम्म का आचरण न करे, अगर वो धम्म के कायदे कानून तोड़े तो उनका भिक्षु रहना फिक्स नहीं होता है। तो इस तरीके के काफ़ी सारे डिफरेंसेस या इस किताब में दिए हैं। मैं और सबके डिटेल्स में नहीं जाऊँगा, आप पढ़ सकते हो, इसी किताब में दिए हैं। अगला जो मुद्दा जो इम्पोर्टेंट है साथियों इसमें, तो इसमें तथागत भिक्षु के लिए, भिक्षुओं के लिए कहते हैं कि धम्म दान जो है ये सब दानों में बढ़कर है। धम्म का माधुर्य सब माधुर्यों से बढ़कर है। धम्म का आनंद सब आनंदों से बढ़कर है। खेत घास से नष्ट हो जाता है, प्रजा राग से, राग के होने से नष्ट हो जाती है, लेकिन धम्म नष्ट नहीं होता है। एक बार धम्म का आचरण कर लिया तो वो हमेशा के लिए फलदायी होता है। इसलिए धम्म सबसे महान दान है, धम्म का दान। उसी तरह प्रजा द्वेष के होने से नष्ट हो जाती है या मान के होने से, मान यानी अभिमान, गर्व, अस्मिता या तृष्णा के होने से नष्ट हो जाती है। लेकिन अगर उनको धम्म मिल जाता है तो उनको हमेशा के लिए एक चाबी मिल जाती है आनंदी जीवन की, सुखी जीवन के लिए। इसलिए भिक्षुओं, धम्म का दान करो, धम्म के लिए प्रचार के लिए चारों दिशाओं में फैल जाओ। और तथागत ने उन्हें धम्म दीक्षा के विषय में इस तरीके की बातें कही है और भी सारी बातें बताई है। तो धम्म के प्रचार के लिए तथागत कहते हैं कि संघर्ष करते रहना चाहिए। तो ये संघर्ष किस तरीके का है, क्यों है, इसके बारे में वो कहते हैं, भिक्षुओं को संबोधित कहते हैं, भिक्षुओं मैं संसार से नहीं झगड़ता हूँ, बल्कि संसार ही मुझसे झगड़ता है। सत्य का उपदेशक संसार में कभी किसी से नहीं झगड़ता।
तो भिक्षुओं कहते हैं, योद्धा योद्धा हम अपने आप को कहते हैं, भगवान हम योद्धा किस प्रकार के हैं? तो भिक्षुओं हम युद्ध करते हैं इसलिए योद्धा कहलाते हैं। भगवान हम किस बात के लिए युद्ध करते हैं? भिक्षुओं हम श्रेष्ठ शील के लिए युद्ध करते हैं, श्रेष्ठ अप्रमाद के लिए युद्ध करते हैं, श्रेष्ठ प्रज्ञा के लिए युद्ध करते हैं। जहां शील को खतरा हो, संघर्ष से मत घबराओ, ऐसे समय भीगी बिल्ली बने मत बैठे रहो। तो ये स्पष्ट रूप से कहा है कि संघर्ष कब करना है? अगर शील भ्रष्ट हो रहा है तब संघर्ष करो। जब शील धोखे में हो, खतरे में हो, तब पीछे मत हटो, भीगी बिल्ली की तरह मत बैठो, आगे आओ और संघर्ष करो, समाज में इनका प्रचार करो। हम देखते हैं कि आजकल लोग फैलाते हैं इस्लाम खतरे में है, हिंदू धर्म खतरे में है, लेकिन शील खतरे में है ऐसा कोई नहीं कहता है। शील का धर्म खतरे में है, सदाचार खतरे में है, ऐसा कोई नहीं कहता है। बस अपने अपने संप्रदाय खतरे में है, ऐसी बात करते हैं।
तो साथियों, ये थी संक्षिप्त में जानकारी भगवान बुद्ध के संघ के प्रति। मैंने जैसे शुरू में कहा है कि मैंने इसको सब नहीं पढ़ा है, कुछ प्रमुख मुद्दे सिर्फ आपके लिए पढ़े हैं। और ये जो किताब है भगवान बुद्ध और उनका धम्म, ये इंटरनेट पे पीडीएफ पे भी उपलब्ध है और अलग-अलग प्रकाशकों ने बिल्कुल कम कीमत में इसको प्रकाशित किया है और ये अवेलेबल है मार्केट में, सबने पढ़नी चाहिए, बहुत अच्छी किताब है। तो मैं आशा करता हूँ this make sense, आप अगर इसको शेयर कर दे तो ये बात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में फैलेगी। जय हिंद, जय भीम साथियों।